दोस्तों, इस रेसिंग वाले खिलाड़ी ने यह साबित कर दिया है कि कोई भी बाधा आपको नहीं रोक सकती। अगर आप में जीतने और लड़ने का जज्बा है तो आप ज़रूर जीतोगे। फ्रांस में एक नेशनल इवेंट चल रहा है और इस इवेंट में 400 मीटर दौड़ की एक रेस भी होने वाली थी, जो ऊपर से कूद कूद के जाते वो वाली रेस। इसके 20 मिनट पहले ही उसी रेस के एक खिलाड़ी Wilfried नामक, वहाँ पर एक आदमी ने Wilfried को एक घुमाकर मुक्का मारा और उनकी आँख पे जाके लगा वो मुक्का और उनकी आँख चोटिल हो गई। दोस्तों, सबको यही लगा कि Wilfried अब रेस में हिस्सा नहीं लेंगे और लोगों को लगा यहाँ पर एक कंपटीशन कम हो गया, लेकिन Wilfried तो Wilfried ही थे। उन्होंने सब कुछ त्याग दिया और उन्होंने बोला मैं रेस में ज़रूर हिस्सा लूँगा। और रेस में क्या हिस्सा लिया, उन्होंने नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड भी बनाया। तेईस वर्ष के Wilfried ने 48.57 सेकंड में 400 मीटर बाधा रेस में पूरी कर डाली। दोस्तों, जैसे ही रेस पूरी हुई और उसके बाद वहाँ पर हमलावर को पकड़ लिया गया, मतलब उस आदमी को पकड़ लिया जिसने हमला किया था। तो Wilfried के कोच का भी इसके बहुत नाराज़ है। उनका कहना है कि ऐसे कामों से यहाँ पर एथलीट का पूरा करियर भी ख़त्म हो सकता है। दोस्तों, यहाँ पर Wilfried का कहना है कि वो आदमी बिना फालतू में झगड़ा कर रहा था, जिसका ना कोई सर था ना कोई पैर था, और वो उछल उछल के उनके मुँह पर मुक्के मारने की कोशिश कर रहा था, जिसमें से एक लग भी गया, जिस वजह से उनकी आँख में चोट लगी। वो आप लोगों ने फोटो में देख ही लिया होगा। लेकिन अब उन्होंने ये भी कहा है कि वो इनसे कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं। अब वो जो आगे के जितने भी टूर्नामेंट है, जितनी भी रेस है, वो उसके लिए तैयारी में जुट जाएंगे।